यूपी और उत्राखन के खबरों के लिए विपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं खीरी में 215 लीटर अवैज शराप के साथ 115 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है तीन तस्वीरें गोरकपुर प्रतापगड और लखिमपुर खीरी किये और अब खबर गोरकपुर से है यहाँ पर नकली शराप के गोरक धंदे का परदा पाश हुआ है मामला तिवारीपुर थाना क्षेतर के नरसिंग पूर का है यहाँ पर आपकारी भी भाग ने किराने की दुकान में च्छापे मारी कर आठ हजार बेसी साड़े तीन सो विदेशी शराप की बोतले बरामत किये आरोपी किराने की दुकान और मकान की याड में अवैद शराप बेच रहा थे सूचना मिली थी कि नरसिंग पूर में कोई व्यक्ति है जो अवैद रूप से नकली शराप बनाता है और नकली शराप के धकन वगरे जो है सप्लाई करता है तो उसी की सूचना पर आज हम लोग सुबह वहां पर दबिश किये हैं करीब सुबह नो बज़े के आस पास तो वहां पर एक व्यक्ति है प्रमोत कुमार और पुत्र उसके पिता का नाम है राधेश श्याम उसकी किराना की दुकान है उसी में उसका मकान भी है जिसके अंदर वो राता है तो वहां पर हम लोग दबिश किये तो उसके घर से करीब जो है हम लोग को 8000 देशी सराप के धकन करीब 3600 जो है बिडेशी शराप के धकन जिसमें इंपेरियल ब्रू ब्रांड के मैगडावल ब्रांड के और जो है आरेस प्रांड के धकन मिले हैं दर्श परताब गड़ में आवाई शराप बेचने वाले शराप कारोबारियों को शेह देने के बाबले में देरवा के चौकी परबारी 37 यादव को एस पी अनुराट आरेने सस्पेंड कर दिया है इसके लावा दो शराप तसकरों को भी गिरफतार कर लिया किया है रविवार को जेटवारा इलाके में स्वाट टीम में च्छापेंबारी के दारा बारे लाग की शराप परबन की थी इदर लखिमपुर खीरी में भी अवैद और कच्ची शराप के खिलाब लगातार अभियान चलाए जा रहा है पुलिस और आपकारी की टीम लगातार शापेंबारी घर रही है अलग अलग थानों से कच्ची शराप पर कारवाई कर एक सो पंद्रा अभियुक्तों को गिरफतार कर लिया जया है साधी 62 अवैद शराप बट्टियां सहीट दोजार एकसो पांच लिटर अवैद कच्ची शराप भी बरामत की लिए और प्रदेश में बेटियों से हैवानियत कम होने का नाम नहीं ले रही है तासा मामला बुलंच शेर का है वहाँ पर पासू थाना क्षेतर के कुछ यूवकों पर आरोब है कि उन्होंने नहाते वक्त एक लड़की का वीडियो बना लिया और जब प्रिटा को इस बात की जानकारी हुई तो उसने आरोबियों के खिलाफ आवाज उठाई आरोबियो वायल करने की धंकी दी और इस दोरान एक आरोबियो प्रिटा के साथ रेप करता रहा जब प्रिटा के परिजन आरोबियो के घर पहुँचे तो उसने नसर्थ वीडियो डिलीट करने से मना कर दिया बलकि लड़की के परिजनों से मार पीड भी लिए फिलाल पुलिस ने सभी पांचों आरोबियों को हिरासत में ले लिया है महिला द्वारा शिकायत की गई कि उसकी नावालिक बेटी का कुछ लोगों द्वारा अपतिजने की वीडियो क्लिप बनाया गया था और उसके द्वारा उनके द्वारा उस बच्ची का सारी क्षोशन किया जा रहा था जब उस महिला ने विरोध किया उन लोगों ने उसके साथ मारपीट की इस शिकायत के क्रम में थाने पर अभियोग बंजीगरत किया गया और विचनात में कारवई करते गए थाने की पुलिस दोरा सभी आरोपियों को अपनी हिरासत में ले लिए और अब खबर बस्ती से है यहाँ पर फर्जी आईएस अधिकारी बता कर एक शख्स ने दो लोगों से 22 लाख रुपए ठगा और फिर चब पर थो गया यह मामला कप्तान गंजे लाके का है आरोपिय ने खुद को केरल केडर का आईएस अधिकारी बता कर नौकरी दिलाने का बादा किया था अलागि आरोपिय के खिलाब पुलिस ने मुकदमा दर्स कर आगे की कारवाई शुरू कर दिया अब मुरादाबाद के कटगर ठाना आए लाके में 11 निवम्बर को ही एक हिवट्टी के हत्का के मामले बात्प चलासा हो गया पुलिस ने यॵट्टी के प्रेमी को गिरफ़तार कर लिया है आरोपिय का कहना है कि वो उससे प्यार कर था झाल झाल